ये तो आपने कई बार सुना होगा कि आखिर इस चोरी के तार कहाँ जुड़े हुए हैं, मगर कांकरोली थाना पुलिस को कल तारों की चोरी करने वाले पकड़े गए हैं। कांकरोली थाना पुलिस को इस मामले में बड़ी कामयाबी मिली है। तो अगर आप ये देखेंगे, ये विद्युत की जो पूरी की पूरी सामग्री है जिसमें कि अलग अलग उपकरण हैं, तार बड़ी मात्रा में हैं और ये पूरा का पूरा नेक्सस, पूरी की पूरी चोरी कल पकड़ी गई है। हालांकि इसके पीछे बताया जा रहा है कि और भी लोग हो जुड़े हो सकते हैं। ये जो गाड़ी है, इस गाड़ी में पूरी की पूरी सामग्री लोड थी। रिको क्षेत्र, Rajsamand जिला मुख्यालय का जो रिको क्षेत्र है, वहाँ ये पूरे की पूरी वारदात का खुलासा हुआ है। बताया ये जा रहा है कि पुलिस को सूचना मिलती है, उसके बाद मौके पर पहुँचती है। इन गाड़ी के जो चा, चालक होते हैं उनसे बात होती है, गोलमाल जवाब होते हैं। उसके बाद ये एक बड़ा खुलासा कल के इस पूरे घटनाक्रम से हुआ है। और यहाँ से यह भी बताया जा रहा है, अभी आपको बताऊंगा कि आखिर कांकरोली थानाधिकारी हनुमंत सिंह सोढ़ा ने क्या कुछ कहा, मगर बताया यह जा रहा है कि जो उपकरण है ये बेचे नहीं जाते हैं, इनकी कोई नीलामी नहीं होती है क्योंकि नए दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसे में जो जानकारी निकल कर आ रही है कि हो सकता है इसके पीछे कई और लोग जुड़े हुए हो, हो सकता संभावना यह भी जताई जा रही हो कि कहीं कोई मिली भगत के माध्यम से ये पूरा का पूरा व्यापार ना चल रहा हो। तो ये चोरी का सामग्री दिखाई दे रही है। और सुनिए आखिर क्या कुछ इस पूरे प्रकरण को लेकर कांकरोली थानाधिकारी हनुमंत सिंह सोढ़ा कहते दिखाई दे रहे हैं।
कल रात्रि में जरिए मुखबिर हमें सूचना मिली थी कि रिको इंडस्ट्री एरिया धोइंदा में हरियाणा पासिंग एक आइसर ट्रक है जिसमें संदिग्ध माल भरा हुआ है। सूचना पर हमारी टीम रिको इंडस्ट्री एरिया पहुंची, जहां हमें एक ट्रक मिली। ट्रक हरियाणा नंबर की थी। उसके अंदर दो लोग थे जिनके नाम पते पूछे तो ट्रक ड्राइवर ने अपना नाम अनीश खान निवासी लक्ष्मणगढ़ अलवर बताया और उसके साथ में एक व्यक्ति और था जिसका नाम हुसैन शाह, जो नसोपुर थाना बगड़ जिला अलवर का रहने वाला है। और जब ट्रक को ट्रक के बारे में पूछा तो इनके द्वारा गोलमाल जवाब दिया गया। संतोषप्रद जवाब नहीं देने से ट्रक को चेक किया तो ट्रक में नए बिजली के वायर और विद्युत उपकरण थे। उस संबंध में कोई दस्तावेज की जब डिमांड की तो इनके पास किसी भी तरह के दस्तावेज नहीं थे। मामला संदिग्ध होने से हमने मौके पर A V V N L के अधिकारी एक्शन साहब को और ए एन साहब को जरिए टेलीफोन वार्ता कर बुलाया। वो भी मौके पर आए, उनके द्वारा भी मौके पर जांच की। तो जो मौके पे जो हमें चीज़ें मिली है उसमें ट्रक के अंदर ए बी केबल के बड़े बंडल है, जी आई वायर है, कॉश आर्म है, एस एच चैनल है, इसके अलावा अर्थिंग रॉड है, इंसुलेटर है, डीपी स्ट्रक्चर, लोहे की एंगले, नट बोल्ट, ये सारा सामान इस तरह का सामान है जो विद्युत विभाग द्वारा काम में लिया जाता है और इस तरह के नए सामान को कभी भी नीलाम या बेचा नहीं जाता। तो इसमें पूरा ये तय हो गया कि ये जो मटेरियल है वो चोरी का माल है और ये लोग चोरी के माल को इसमें लोड करके आगे ले जा रहे हैं, जिस पर हमने ट्रक मौके पर जब्त किया है, उक्त दोनों को मौके पर गिरफ्तार किया है।
और अनुसंधान किया जा रहा है। इसमें संभावना ये लग रही है कि ये लोग ये माल या तो कहीं से चुरा के लाए हैं या किसी साइड से कर्मचारियों से मिलीभगत करके माल लाए हैं। तो विस्तृत जानकारी अनुसंधान के बाद ही स्पष्ट हो पाएगी। जांच जारी है।